दोस्तों UPPCS 2022 का ऑफिशियल नोटिफिकेशन रिलीज़ कर दिया गया है, तो जो लोग इस एग्ज़ाम की तैयारी करना चाहते हैं वो पूरी ताकत के साथ में लग जाएं, क्योंकि समय बहुत कम होता है और syllabus बहुत बड़ा होता है। इस बार जो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी है ये है 250, लेकिन इसको बढ़ा दिया जाएगा अभी थोड़े दिनों के बाद में। तो इस वीडियो में हम लोग ये जानते हैं कि इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के लिए इसका अगर आप Exampattern नहीं समझोगे तो बहुत मुश्किल है इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करना, क्योंकि इसका Exampattern थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है बाकी सभी एग्ज़ाम्स में, क्योंकि इसमें प्री होता है, mains में आठ पेपर होते हैं। तो पूरे इस वीडियो में बहुत आराम से, बहुत बेहतरीन तरीके से आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि इस एग्ज़ाम में कितना क्या स्टेज होता है। तो ध्यान से समझना, कहीं पर भी किसी जगह आपको डाउट हो तो अपना क्वेश्चन इस कमेंट बॉक्स में लिखकर बता देना, मैं उसका आंसर करूंगा। इस एग्ज़ाम में कुल तीन स्टेज में ये एग्ज़ाम होता है। पहली स्टेज होती है prelims, जिसमें आपके दो पेपर होंगे। याद रखना, prelims में आपके दो पेपर होंगे। फिर आपका mains का एग्ज़ाम आपको देना पड़ेगा जिसमें आठ पेपर होंगे। और तीसरा स्टेज होता है इंटरव्यू। एक चीज़ यहाँ पर आप लोगों को ध्यान रखना है कि जब तक आप prelims क्वालिफाई नहीं करोगे आपको mains का पेपर लिखने को नहीं मिलेगा। Prelims में आपके जो मार्क्स होंगे वो ऐड नहीं किए जाएंगे। आपका जो फाइनल सिलेक्शन है वो mains और इंटरव्यू के मार्क्स के बेसिस पर किया जाएगा। ठीक है, तो prelims क्वालिफाइंग नेचर का होता है। आप देखिए इसमें क्या होता है। ये prelims के Exampattern को आप देख रहे हैं। Prelims में आपसे दो क्वेश्चन पेपर होंगे। पहले पेपर को बोलते हैं जीएस पेपर वन और दूसरे को बोलते हैं सी सेट। जो जीएस पेपर वन होता है उसमें कुल 150 क्वेश्चंस होते हैं और जो जीएस सी सेट है उसमें आपके 100 क्वेश्चंस होते हैं। जो लोग prelims को क्वालिफाई कर लेंगे उनको mains लिखने का मौका मिलेगा और mains बहुत ज़बरदस्त लेवल का होता है, यानी कि इसमें कुल मिलाकर आठ पेपर पूछे जाएंगे, जिसमें कि आपको 1500 नंबर का ये पूरा पेपर होगा। जनरल हिंदी और ऐसे डेढ़ डेढ़ सौ नंबर की होंगी तो 300 नंबर का तो ये हो गया, और बचे हुए जो ये छः सब्जेक्ट हैं ये 1200 नंबर के हो गए। तो 1200 और प्लस 300, 1500 नंबर का आपका mains का पेपर होगा, जिसमें आपको आठ सब्जेक्ट के पेपर देने पड़ेंगे। अब थोड़ा सा और डिटेल से समझते हैं। वापस से आ जाते हैं prelims के पेपर में। Prelims में मैंने आपसे बताया कि ये क्वालिफाइंग नेचर का होता है, जब इसको क्वालिफाई करोगे तब आपको mains लिखने का मौका मिलेगा। Prelims में दो पेपर, आपका जीएस पेपर वन और सी सेट। याद रखना, prelims की जो cutoff है वो डिसाइड करेगा आपका जीएस पेपर वन।
जो सी सेट है ये prelims की cutoff में कंट्रीब्यूशन नहीं करेगा, इसमें आपको मात्र 33% नंबर लाने पड़ेंगे। 33% अगर आपके नंबर नहीं हैं और चाहे तो जनरल जीएस पेपर वन में आप 200 में से 180 नंबर ले आओ, और लेकिन सी सेट में अगर आप फेल हो गए तो आपके 180 नंबर को भी डिस्क्वालीफाई माना जाएगा। ठीक है, तो जीएस पेपर जो, जो सी सेट है इसमें 33% नंबर आपके होने चाहिए और स्कोरिंग बनाना है आपको जीएस पेपर वन, जिसके बेसिस पर prelims का cutoff लगेगा। ध्यान रखना, बहुत बच्चे इसको भूल जाते हैं। वो क्या करते हैं कि सी सेट में बहुत अच्छा स्कोर कर देते हैं, लेकिन सी सेट में स्कोर ज़्यादा करने की सोचते हैं और कभी-कभी इसमें मार्क्स कम रह जाता है। तो ये चीज़ आपको ध्यान देनी है। ये जो जीएस पेपर वन है इसमें 150 क्वेश्चन होंगे, सी सेट में आपके 100 क्वेश्चन होंगे और दोनों दो दो सौ नंबर के पेपर होंगे। ठीक है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। आपकी जो cutoff है वो 200 नंबर में डिसाइड करी जाएगी। ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर होगा। इसके अलावा निगेटिव मार्किंग जो है ये वन बाई थ्री का निगेटिव मार्किंग होगा, तो इससे भी आपको सावधान रखना है, क्योंकि हर साल का रिकॉर्ड है सबसे ज़्यादा बच्चे अगर किसी चीज़ से बाहर हो जाते हैं तो वो नेगेटिव मार्किंग से हो जाते हैं। जितने क्वेश्चन आपको ईमानदारी से आते हैं सिर्फ उतना सही करके आ जाओगे तो भी सिलेक्शन हो जाएगा, गलत क्वेश्चन अटेम्प्ट मत करना। अब देखो mains का पैटर्न समझो। mains में मैंने आपसे बताया कि कुल मिलाकर आठ पेपर होते हैं, बहुत इत्मीनान से इसको देने की ज़रूरत है। सिर्फ चीज़ों को आना ज़रूरी नहीं है, ज़रूरी है कि एक हफ्ते तक ये आठ पेपर चलते हैं तो कंसिस्टेंसी आपकी बहुत अच्छी होनी चाहिए, सिटिंग कैपेसिटी आपकी अच्छी होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि आप आ, किसी वीक में बीमार पड़ गए या लिखने की आदत नहीं होगी तो आप उसमें लिख नहीं पाओगे। तो ये जो पेपर है आपके मॉर्निंग और आफ्टरनून सेशन में एक एक दिन में दो दो पेपर होंगे और लगभग एक हफ्ते तक इसका जो शेड्यूल है वो रहता है। तो आपको इस तरीके से ये चीज़ समझनी है। पंद्रह सौ नंबर का ये पेपर होगा, पंद्रह सौ में से आपके कितने मार्क्स आते हैं वो डिसाइड करेगा आपकी मेरिट को। अब, अब क्या होगा, जैसा कि मैंने आप सभी को बताया कि जब आपने prelims क्वालिफाई कर लिया, prelims के बाद में आपको mains लिखने का मौका मिला, आपने mains भी क्वालिफाई कर लिया। जब दोनों के रिजल्ट आ गए तो फाइनली आपको जो तीसरा स्टेज देना पड़ेगा उसको बोलते हैं इंटरव्यू। इंटरव्यू में अच्छा परफॉर्मेंस करने के बाद में आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। साथ ही साथ में अगर देखा जाए, मतलब आपके मन में अभी तक मैंने जो समझाया उसके रिगार्डिंग कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे लिखकर पूछें। साथ ही साथ में इस एग्ज़ाम के लिए आपकी एज लिमिट क्या होनी चाहिए, 21 साल से 40 साल तक के जो लोग हैं वो इस फॉर्म को भर सकते हैं। इसके अलावा भी जो एज रिलैक्सेशन है पाँच साल, पाँच साल, पाँच साल, पाँच साल और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स को 15 साल का एज रिलैक्सेशन इस एग्ज़ाम में दिया जाता है। आपको इस एग्ज़ाम से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में बिल्कुल लिखना ना भूलें। Thank you for watching this video.